Welcome to English Baba channel. आज हम क्लास टेंथ इंग्लिश का एक चैप्टर है the necklace, उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे भाई जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चिल्ड्रन, क्वेश्चन नंबर वन है, what kind of person is Madam Loisel? Madam Loisel किस तरह की महिला थी and why is she always unhappy? हमेशा वो दुखी दुखी क्यों रहती थी? तो इसका आंसर देखेंगे हम। देखो, पहले आंसर देने से पहले कुछ चीजें आपको समझा रहा हूं। जो मैडम लॉइजल थी वो बहुत सुंदर थी, बहुत ब्यूटीफुल थी और उनके दुखी रहने का कारण यह है कि वो एक मिडिल क्लास फैमिली में पैदा हुई थी, एक क्लर्क से उनकी शादी हुई थी, लेकिन उनके जो ख्वाब थे कि वो ये थे कि भाई साहब लग्जूरियस लाइफ मिले, बड़ी बड़ी गाड़ियां हो और ड्राइवर हो, नौकर चाकर हो। इसीलिए वो अपनी जो फ्रेंड थी जो कि थोड़ी सी रिच थी उससे भी जलती थी और यही सब सोच के वो दुखी रहती थी। तो इसी बात को अब हम लिख देंगे अपने आंसर में। मैडम लॉइजल is young है, प्रिटी है, सुंदर है and married to an ordinary clerk, और उनकी शादी हो जाती है एक साधारण से क्लर्क से। She belongs to a middle class family से वो बिलोंग करती है। She wants to lead a luxurious life. अभी मैंने बताया था ना कि लग्जूरियस लाइफ चाहती थी वो हमेशा। She wants big villa. Big villa का मतलब बड़ा घर हो, एक्सपेंसिव ज्वेलरी हो, सर्वेंट हो, नौकर चाकर हो। In fact she is jealous of her rich friend. यहां तक कि वो अपनी जो रिच uh, फ्रेंड है मैडम फॉरेस्टियर उससे भी जलती है। Just because of all these reason she is always unhappy. इसलिए तो कहते हैं ना कि भगवान ने हमें जो कुछ दिया है हमें उसी में खुश रहना चाहिए, लेकिन वो लेडी ऐसी नहीं थी और इन सब रीजंस की वजह से वो हमेशा अनहैप्पी यानी नाखुश रहती थी। Question number two, what kind of person is her husband? उसके जो हस्बैंड थे मिस्टर लॉइजल, वो किस तरह के इंसान थे? Her husband Mister Loisel is just opposite to her. जैसी वो थी वो बेचारे उसके उल्टे थे। Though he is just an ordinary clerk yet he is satisfied with whatever he has, unlike his wife. जबकि बेचारा एक छोटा सा क्लर्क था, फिर भी जो भी उसके पास था उसी में बेचारा सेटिस्फाइड रहता था, unlike his wife. He tries his best to keep her happy. और वो अपनी तरफ से पूरी तरह से बेस्ट कोशिश करते थे कि किसी भी तरह से ये जो औरत है, मतलब उनकी जो वाइफ है, वो खुश रहे। Next question, what fresh problem now disturbs Madam Loisel? अब दूसरी प्रॉब्लम क्या आ जाती है मैडम लॉइजल को? चिल्ड्रन, अगर आपने स्टोरी पढ़ी है तो पहली प्रॉब्लम तो ये थी कि भैया उनके पास एक ड्रेस नहीं थी। जब ड्रेस आ जाती है तो दूसरी प्रॉब्लम ये आती है, वो मना कर देती है अपने हस्बैंड को कि मैं नहीं जाऊंगी पार्टी में, मेरे पास गले में पहनने के लिए कोई हार नेकलेस वगैरह नहीं है। तो इसी बात को लिख देंगे हम, earlier Madam Loisel was upset as she did not have a dress to wear in the party. भाई स्टार्टिंग में वो इसलिए अपसेट थी क्योंकि भाई उनके पास पार्टी में पहनने के लिए अच्छी ड्रेस नहीं थी।
When finally she gets the dress, जब उन्हें फाइनली ड्रेस मिल जाती है, the new problem was that she did not have any jewel. Jewellery का मतलब, ज्वेल का मतलब है jewellery, to wear in the party. अब फ्रेश प्रॉब्लम ये थी कि अब ड्रेस पहनने के बाद भी वो दुखी रहती हैं कि उनके पास पार्टी में पहनने के लिए कोई भी ज्वेलरी नहीं थी। How is the problem solved, और ये वाली समस्या का समाधान कैसे होता है? Mister Loisel advise her to borrow some jewels from her rich friend. Madam Loisel उसे ये जो सॉरी मिस्टर लॉइजल उसे ये एडवाइस करते हैं अपनी वाइफ को कि तुम्हारी जो फ्रेंड है जो बहुत रिच है उससे क्यों ना कोई ज्वेलरी उधार ले लो, एक दिन की ही तो बात है, मैडम फॉरेस्टियर से। Thus the problem is solved, और इस तरह से जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है as Madam Forestier lends her beautiful diamond necklace. Lend का मतलब है उधार देना, क्योंकि जो मैडम फॉरेस्टियर है वो उसे उधार दे देती है एक सुंदर सा नेकलेस डायमंड का। What do Mister and Missus Loisel do next? यहाँ पे when necklace is lost, जब नेकलेस खो जाता है तो वो लोग क्या करते हैं? The Loisel try their best to find the lost necklace. वो अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं कि उस नेकलेस को ढूंढने में। मिस्टर लॉइजल जो है goes back and searches the necklace, वो दोबारा से उसी जगह पे जाते हैं जहां से वो आए थे। Then he goes to the police, police में भी जाते हैं, कैब ऑफिसेस, कैब का मतलब है टैक्सी ऑफिसेस में भी जाते हैं। They put an advertisement in the newspaper, newspaper में भी एडवर्टाइजमेंट दे देते हैं। And offer a reward to anyone who finds the necklace, जो भी नेकलेस लौटाएगा या जिसे मिलेगा उसको इनाम भी मिलेगा। But all their efforts go in vain, लेकिन उनके सारे प्रयास पानी में मतलब मिट्टी में जाते हैं, कोई फायदा नहीं होता। How do they replace the necklace, उस नेकलेस को वो रिप्लेस कैसे करते हैं? आफ्टर ऑल एफर्ट्स फेल, जब उनके सारे एफर्ट्स फेल हो जाते हैं, Loisels decide to buy a new identical necklace. वो ये कोशिश करते हैं कि भैया अब तो एक नया आइडेंटिकल मतलब उसके जैसा ही नेकलेस खरीदना पड़ेगा to replace the lost necklace, और जो नेकलेस खोया है उसके बदले में हमें ये एक नया नेकलेस देना पड़ेगा। चिल्ड्रन, अब हम करेंगे think about it. The course of Loisel's life changed due to the necklace. जो हस्बैंड और वाइफ थे, मैडम और मिस्टर लॉइजल, उनकी लाइफ उस नेकलेस के खोने की वजह से पूरी तरह से बदल गई थी। कैसे, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझाने के लिए मैंने कुछ फिगर्स लिए हैं। देख रहे हो आप, ये लोग कितने डिसअपॉइंटेड लग रहे हैं। इन लोगों को दस साल लग गए थे पूरा कर्जा चुकाने में। इन लोगों के घर में जो मेड यानी कि सर्वेंट काम करती थी वो भी इन्होंने भेज दी मत, क्योंकि भाई अगर आपके घर में नौकरानी लगी हुई है तो आपको हर महीने उसकी तनख्वाह देनी पड़ेगी, सैलरी देनी पड़ेगी। अब मैडम लॉइजल को सारे काम खुद करने पड़ते थे। तो इसीलिए कहा जाता है कि ईश्वर ईश्वर ने हमें जितना दिया है हमें उतने में खुश रहना चाहिए। तो इसका आंसर देखते हैं।
Their life completely changed after losing the necklace. Necklace खोने के बाद उनकी लाइफ पूरी तरह से बदल गई। It took them ten years to pay the debt. और कर्जा चुकाने में उन्हें दस साल लग गए। They had to change their apartment and move to the poorest society of the city. अब वो पहले जिस घर में रहती थी और ये कहती थी बेकार घर है, ये है, दीवार ऐसी है, ये है, लेकिन अब उन्हें ऐसी जगह पे आना पड़ा जो सबसे खराब जगह थी, मतलब सोसाइटी की। इसका मतलब ऐसा क्यों? क्योंकि जहां पे पुअरेस्ट सोसाइटी होगी वहां पे किराया सबसे कम होगा, इसलिए। They had to send away their maid. Maid का मतलब होता है नौकरानी। जो नौकरानी उनके घर पे काम करती थी उसे भी, उसकी भी छुट्टी कर दी, क्योंकि भैया अब हर महीने उसके पैसे कौन देगा। Now Madame Loisel had to do all the chores which were earlier done by maid. Chores का मतलब होता है चिल्ड्रन घर के काम, जितने भी घर के काम जो मेड करती थी वो अब उन्होंने खुद करने पड़ते थे उनको। यहाँ फुल स्टॉप आएगा, ये लगा दिया मैंने। The husband had to work in the evening and night to pay their debt. और हस्बैंड को भी रात मतलब एक्स्ट्रा काम करना पड़ता था, शाम को भी रात में भी, कर्जा चुकाने के लिए। In this way the course of Loisel's life change due to the necklace. और इस तरह से उनकी लाइफ पूरी तरह से बदल गई एक नेकलेस की वजह से। Next, what was the cause of Matilda's ruin? Matilda की बर्बादी का कारण क्या था? देख रहे हो यहाँ पे ये लेडी बैठी है, परेशान हो रही है, मटिल्डा है। How could she have avoided, और किस तरह से वो अपनी इस बर्बादी से बच सकती थी। अब देखो ये चीज मैंने ब्लू में, the cause of Matilda's ruin was, ये मैंने पूरा क्वेश्चन से उठाया है, ठीक है। हर मटीरियलिस्टिक एस्पिरेशन, क्योंकि उसकी जो एस्पिरेशन थी मतलब इच्छाएं ज्यादा बढ़ गई थी सांसारिक सुख की, कि मेरे पास ये भी हो वो भी हो, मैं सुंदर भी लगूं, सब लोग मुझे ही देखें, मेरे पास नौकर चाकर हो, इसकी वजह यही वजह थी जो उसकी बर्बादी का कारण बनी। She could have avoided it, ये वाली लाइन भी मैंने पूरी उठाई है यहाँ से क्वेश्चन से। By learning to the accept her current situation, अगर वो अपनी करंट सिचुएशन को रियलाइज कर लेती कि हमें भगवान ने इतना दिया है, हमें इतने में ही खुश रहना चाहिए, एंड बीइंग कंटेंट, उतने में ही सेटिस्फाइड हो जाती विद what she had, अगर वो उतने से ही सेटिस्फाइड हो जाती तो वो अपनी इस बर्बादी से बच सकती थी। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, What would have happened to Matilda if she had confessed to her friend that she had lost her necklace? चलो नेकलेस खो भी गया, अगर वो अपनी फ्रेंड को उसी टाइम पे बता देती कि यार वो जो नेकलेस दिया था यार वो हमसे खो गया, अगर वो ये असली बात उसे बता देती तो क्या होता। If Matilda had confessed to her friend that she had lost her necklace, देख लो चिल्ड्रन ये लाइन यहाँ से लेके और यहाँ तक पूरी मैंने क्वेश्चन से उठाई है। Her life would have been saved, उसकी लाइफ बच जाती, क्योंकि अगर हमने चैप्टर पढ़ा है तो लास्ट में वो उसकी जो फ्रेंड होती है बेचारी ईमानदार होती है, वो कह देती है मेरे तो नकली थे। She and her husband would not need to lead a pathetic life. Pathetic का मतलब है इतनी दुर्भाग्यपूर्ण जीवन जो उन्होंने मेड भेजनी पड़ी, कर्जा लेना पड़ा, ये सारा जीवन उन्हें ऐसा जीवन बिताना ना पड़ता।
दस सालों के लिए। She did not have to send away her maid, ना ही अपनी नौकरानी को भेजना पड़ता। Her husband did not have to take any debt, ना ही उसके हस्बैंड को कोई कर्जा लेना पड़ता। Their life would not ruin, उनकी लाइफ बर्बाद ना होती। अब यहाँ से देखो, if Matilda had the enough courage, पूरा का पूरा अगर मटिल्डा में इतना साहस होता, टू टेल हर फ्रेंड, अपनी फ्रेंड को वो बता दे बता देती that she had lost her necklace, कि उसने अपना वो नेकलेस खो दिया है। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर तुम मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखते हैं कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। Madam Loisel was married to, madam Loisel की शादी किससे हुई थी? एक डॉक्टर से, क्लर्क से, इंजीनियर से, या इनमें से किसी से नहीं। I hope मेरी ये छोटी सी एक्सप्लेनेशन आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मैंने बहुत मेहनत की है, एक वीडियो को लाइक तो बनता ही है यार, और अगर अभी तक अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे भाई आज ही सब्सक्राइब ठोक दो, बेल आइकन को टैप कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।